Hello students, तो आप सब कैसे हैं? आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो लेक्चर में हम आपके लिए आपकी डिमांड पर लेकर आए हैं एन आइडियल टीचर, एक आदर्श अध्यापक या the person you like most, वह व्यक्ति जिसको आप अधिक पसंद करते हैं। इस पर हम निबंध लेकर आए हैं। ये बोर्ड एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि बोर्ड एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, शुरू होने वाले हैं कुछ ही दिनों में। तो आप अगर इस ऐसे को कंप्लीट कर लेंगे तो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। तो हम इसको अंग्रेजी से हिंदी में बारी बारी से आपको समझाएंगे और इसका बहुत ही सिंपल तरीके से ट्रांसलेशन भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एन आइडियल टीचर। सबसे पहले आपको कुछ इंट्रोडक्शन देना पड़ता है किसी व्यक्ति के बारे में, किसी वस्तु के बारे में। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन पहले आप लिखेंगे हेडिंग, इंट्रोडक्शन में करेंगे यहाँ से लिखा every person has his own influence in the society. हर व्यक्ति का समाज में अपना एक प्रभाव होता है, स्थान होता है, वर्चस्व होता है। Some people are known for their noble deeds. कुछ लोग अपने उत्तम कार्यों के लिए, नोबल डीड्स माने होता है अच्छे कार्य, उत्तम कार्य, उत्तम कार्यों के लिए जाने जाते हैं। Good people are always honoured and admired. जो लोग भले वो लोग होते हैं, जो भले इंसान होते हैं, जो अच्छे व्यक्ति होते हैं, वो हमेशा सम्मानित किए जाते हैं और हमेशा उनकी प्रशंसा की जाती है। As a result they become popular among the people of all degrees. और परिणामस्वरूप वे समाज रे समाज में रहने वाले हर वर्ग के लोगों के द्वारा या हर वर्ग के लोगों के बीच में लोकप्रिय हो जाते हैं अपने कर्मों से। नेम एंड फैमिली, दूसरा पॉइंट रहेगा नेम एंड फैमिली, उनका नाम और उनका परिवार। तो यहाँ से करेंगे। इसमें नाम जो हमने दिया है, जो इसमें लिखा है रैंडमली, जो इसमें बुक में दिया है, उसके हिसाब से या आप अपने हिसाब से जो भी आप नाम रखना चाहें वो चेंज कर सकते हैं। ये बुक के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। Mister S P Sharma is a man who lives in my neighbourhood. श्रीमान एस पी शर्मा एक व्यक्ति जो मेरे पड़ोस में ही रहते हैं। ये उनके बारे में बातें की जा रही हैं। He is a lecturer in an inter college. वह एक इंटर कॉलेज में प्रवक्ता है। लेक्चर में होता प्रवक्ता। He is honoured as a good person. उनका हर कोई एक अच्छे व्यक्ति के रूप में सम्मान करता है। He has been living in Agra city for about twenty five years with his family members. वह आगरा शहर में लगभग पच्चीस सालों से अपने सभी परिवार के सदस्यों के साथ रह रहे हैं।
अगला पॉइंट होगा हिज हैबिट्स, उनकी आदतें क्या हैं। Mister Sharma possesses good habits and manners. Mister Sharma जो श्रीमान शर्मा है, उनका आचरण और उनका स्वभाव, उनकी आदतें बहुत ही सुंदर हैं। He behaves all well, वह सबके साथ में बहुत ही अच्छा बर्ताव करते हैं। बिहेव माने बर्ताव करना या, अ, व्यवहार करना। His neighbours always admire his habits, उनके पड़ोसी हमेशा उनकी आदतों की प्रशंसा करते हैं। He loves all his students equally, वे अपने सभी जो छात्र हैं उनको समान रूप से प्रेम करते हैं। आगे देखते हैं अगली हेडिंग कौन सी है। अगली हेडिंग है हिज क्वालिटीज, उनके गुण क्या, उनकी विशेषताएं क्या हैं। Mister Sharma is punctual of his duties, श्रीमान जो शर्मा जी हैं वो अपने जो ड्यूटीज़ हैं, जो कर्तव्य हैं, उनके प्रति बड़े निष्ठावान और नियमित हैं, संयमित हैं। He helps the needy as much as he can, वह जो ज़रूरतमंद व्यक्ति होते हैं उनकी भरसक मेहनत, भरसक मदद करते हैं जितना वो कर सकते हैं, हर संभव मदद करते हैं जितना वो कर सकते हैं। ही हेट्स नन, वह किसी से घृणा नफरत नहीं करते हैं। अगला पॉइंट है वाई आई लाइक हिम, मैं उनको पसंद क्यों करता हूँ, मेरे जो है उनके पसंद करने का कारण क्या है। तो यहाँ से करेंगे I like him for his jolly nature, मैं उनके हंसमुख स्वभाव, सुंदर स्वभाव के लिए उनको पसंद करता हूँ। When he is at school, जब वो विद्यालय में होते हैं, जब वो स्कूल में होते हैं, जब वो कॉलेज में होते हैं, ही लुक्स सीरियस, उनकी मुद्रा गंभीर होती है, वो गंभीर मुद्रा में होते हैं, मतलब अपने काम के प्रति बहुत ही लगनशील होते हैं। He is very frank and cheerful, वह बहुत ही स्पष्ट वक्ता, फ्रैंक माने स्पष्ट वक्ता, चीयरफुल माने प्रसन्नचित्त रहने वाले व्यक्ति हैं। तो इस तरह से ये रहा आज आपका, आपकी डिमांड पर एन आइडियल टीचर या एक ऐसा अध्यापक जिसको आप बहुत अधिक पसंद करते हैं। तो ये निबंध, ये निबंध मैं समझता हूँ कि बोर्ड एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर इस तरह से पॉइंट बाय पॉइंट आप लिखते चले जाएंगे और बहुत ही शॉर्टकट में निबंध है तो आपको पूरे नंबर मिलने वाले हैं। तो आपसे एक निवेदन है, वीडियो को पूरा देखिए, ये आपके बहुत ही काम आने वाला है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।